तो दोस्तों indian missile Series के वीडियो में आप लोगों को अब तक कई सारे इंडिया के सरफेस टू एयर मिसाइल के बारे में बता चुका हूँ और अब हम चर्चा करेंगे इंडिया के बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस प्रोग्राम के बारे में। बेसिकली इसमें टोटल चार कंपोनेंट है और indian missile Series के अगले चार वीडियो में मैं आप लोगों को इन्हीं चारों मिसाइलों के बारे में बताऊंगा, जिनमें से इस वीडियो में सबसे पहले मिसाइल के बारे में चर्चा करूंगा और वो है Prithvi Air Defence या Pradyumna ballistic missile interceptor. दोस्तों असल में Prithvi Air Defence या फिर PAD या फिर कहे तो Pradyumna ballistic missile interceptor Bharat द्वारा डेवलप किए जाने वाले एक एंटी ballistic missile system है जो कि बैलिस्टिक मिसाइलों को exo-atmosphere मतलब एटमॉस्फेयर के बाहर इंटरसेप्ट करने में सक्षम है। बेसिकली इन मिसाइलों को Prithvi missile के बेस पे ही निर्माण किया जा रहा है और ये two-stage missile है जो कि मैक्सिमम 80 किलोमीटर मतलब 50 माइल के altitude तक जाके दुश्मन के बैलिस्टिक मिसाइलों को टारगेट कर सकेगा। ये two-stage missile के सबसे पहला स्टेज में सॉलिड फ्यूल्ड मोटर का इस्तेमाल किया गया है, जबकि सेकेंड स्टेज में लिक्विड फ्यूल मोटर का इस्तेमाल किया गया है। इवन इसमें मैन्यूवरेबल थ्रस्टर का इस्तेमाल किया गया है जो लीथल एक्सेलरेशन जनरेट कर सकता है। इवन रिपोर्ट के मुताबिक 50 किलोमीटर के altitude में ये 5 जी से भी अधिक दबाव वाले manoeuvre कर सकता है। इसमें गाइडेंस सिस्टम के रूप में इंटरनल नेविगेशन सिस्टम और मिड कोर्स अपग्रेड सिस्टम को इस्तेमाल किया गया है, जबकि LRTR मतलब लॉन्ग रेंज ट्रैकिंग रडार के इस्तेमाल से ये terminal phase में काम करता है। इवन इसमें active radar homing system का भी इस्तेमाल किया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक Prithvi Air Defence 3000 kilometre range में Mach 5 की रफ्तार से ट्रैवल कर सकता है और ये इतना स्पीड है कि आसानी से मीडियम रेंज के बैलिस्टिक मिसाइल और इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइलों को ये टारगेट बना सके। दूसरी तरफ इसमें जिस रडार का इस्तेमाल किया जा रहा है उसे लेके ये भी बताया जा रहा है कि ये 200 टारगेटों को 1500 किलोमीटर रेंज में ट्रैक करने में सक्षम है और Prithvi Air Defence system में इस्तेमाल होने वाले इंटरसेप्टर मिसाइलों को ही Pradyumna missile का नाम दिया गया है। फिलहाल दोस्तों भारत के जो ये इंटरसेप्टर मिसाइल या फिर कहे तो बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस मिसाइल है, ये काफी सीक्रेट रखा गया है और इसके डिप्लॉयमेंट या फिर डेवलपमेंट के बारे में ज्यादा कुछ जानकारी पब्लिक नहीं किया गया है। कुछ कुछ रिपोर्टों में ये बताया जा रहा है कि ये फिलहाल इंडक्शन के फेज में है, मतलब इसे इंडक्ट किया जा रहा है, जबकि कुछ कुछ रिपोर्टों में ये भी बताया जा रहा है कि ये भारत द्वारा ऑलरेडी इंडक्ट किया जा चुका है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।